नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, Joe Biden जैसे ही राष्ट्रपति बने, हमारे पड़ोसियों के यहाँ पर काफ़ी खुशियाँ मनी। डोनाल्ड ट्रंप का जाना उनके लिए काफ़ी अच्छी बात थी, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने कश्मीर पर उनका जरा भी साथ नहीं दिया था। लेकिन Joe Biden का राष्ट्रपति बनना पाकिस्तान और पाकिस्तान की सेनाओं के लिए बहुत बुरा सपना साबित हो रहा है, खासकर कि पाकिस्तान की वायुसेना के लिए। वहीं ये भारत के लिए एक बहुत ही बढ़िया चांस क्रिएट कर दिया है Joe Biden ने। अगर भारत करना चाहे कुछ यहाँ पर एक्शन लेना चाहे पाकिस्तान के खिलाफ तो ले सकता है, क्योंकि इससे बढ़िया चांस भारत को नहीं मिलने वाला। हालांकि अच्छी बात यह है कि भारत अगर अभी से भी प्लान करे तो हमारे पास तीन से चार साल हैं, जो करना है भारत आसानी से कर सकता है, क्योंकि पाकिस्तान की कमर तोड़ कर रख दी है। तो मैं आपको बताता हूं कि खबर आखिरकार है क्या और ये पूरा मामला मैं आपको अब समझाने वाला हूं डिटेल से, तो मुझे बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले शुरुआत करते हैं पाकिस्तानी वायुसेना से ही, क्योंकि पाकिस्तान की तीनों सेनाओं में पाकिस्तान ने अपनी वायुसेना पर ही हाल ही में बहुत खर्च किया है। नौसेना तो इनकी बहुत ही बुरी हालत में है इस समय, और थल सेना के पास तो खैर अपने खुद के फंड है, वो तो माफिया की तरह चलती है, लेकिन वायुसेना में इन्होंने काफ़ी इन्वेस्ट किया है। इनके पास कौन कौन से लड़ाकू विमान आज की तारीख में? मिराज 2000 है, इसके अलावा इनके पास एफ सिक्सटीन है जो इनके फ्रंट लाइनर है। इसके बाद आते हैं इनका जो सबसे ज़्यादा संख्या में शामिल है वो है जे एफ सेवनटीन लड़ाकू विमान। मेन यही तीन है, बाकी सब तो या तो बहुत ज़्यादा पुराने हैं या उनकी हालत अच्छी नहीं है। वहीं हम बात करें शुरुआती दो की तो एफ सिक्सटीन और मिराज टू थाउजेंड तो भी इनके ग्राउंडेड ही हो चुके हैं, क्योंकि दोनों की मेंटेनेंस अब नहीं हो रही है। जो फ्रांस ने तो मना ही कर दिया है मिराज टू थाउजेंड को कि जी आप तो इन्हें अब कबाड़ा ही समझ लीजिए, हम तो इनका कुछ करने नहीं वाले। बात करें एफ सिक्सटीन की तो उनकी बहुत ही कम संख्या, साठ सत्तर की संख्या है, और उनमें भी आधे ऐसे हैं जिनकी मेंटेनेंस बहुत नहीं हुई है और वो ग्राउंडेड हैं, आधे ही उड़ने की मतलब की हालत में हैं। और अब आ जाते हैं जे एफ सेवनटीन पर, जो पाकिस्तानी वायुसेना की रीढ़ की हड्डी है। बहुत ही भारी संख्या में इन्हें ये खरीद रहे हैं, खरीद चुके भी हैं और आने वाले समय में भी खरीदने वाले हैं चीन से। और आपको बता दूं कि कल को पाकिस्तान और भारत का कोई युद्ध भी हो जाता है जिसमें वायुसेनाएं टकराती हैं, तो भारत का सामना most probably J F seventeen से ही होने वाला है। लेकिन इसी को लेकर अब दिक्कतें सामने आई है। दरअसल जे एफ सेवनटीन को बनाया है चीन ने और इसे बनाया है कॉपी करके, रूसी टेक्नोलॉजी को चुरा कर, कुछ एफ सिक्सटीन की टेक्नोलॉजी चुरा ली अमेरिका से, फिर उसे बना दिया। लेकिन फिर भी चीन इसे पूरी तरीके से नहीं बना पाया था, क्योंकि इसका जो इंजन है वो बनाना बहुत ही मुश्किल काम होता है किसी भी लड़ाकू विमान का। तो इन्होंने इसे रूस से इंपोर्ट करके इसमें लगाना शुरू कर दिया था। आज की तारीख में अब दिक्कत ये है कि पाकिस्तान ने खरीदा है ये, रूसी इसमें इंजन लगा हुआ है। अब इसका ओवरहॉल का टाइम आ गया है, यानी कि एक ऐसी मेंटेनेंस होती है जब इसमें पूरा जो इंजन वगैरह सब कुछ खुलता है, या तो उसे आप पूरी तरीके से मेंटेनेंस करिए या फिर पूरा ही बदलना पड़ेगा आपको। लेकिन दिक्कतें ये हैं कि अभी रूस की वो कंपनी जो इसका ओवरहॉल या मेंटेनेंस करती है इसके इंजन्स का, वो अमेरिका की प्रतिबंधों की लिस्ट में है, और वो भी ऐसी वैसी लिस्ट नहीं, काटसा वाली लिस्ट में है। और अगर यहाँ पर मेंटेनेंस नहीं करवाता है जल्द से जल्द पाकिस्तान जे एफ़ सेवनटीन की, तो इनकी नब्बे फ़ीसदी तक जो वायु सैनिक क्षमता है वो ज़मीन पर आ जाएगी, क्योंकि जे एफ़ सेवनटीन के अलावा जो मिराज है और जो एफ़ सिक्सटीन है वो पहले ही ग्राउंडेड हैं। अगर ये भी ग्राउंडेड आ जाते हैं तो फिर इनके पास बचना कुछ नहीं है, इनकी वायुसेना की क्षमता पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। और वहीं अगर ये दूसरा ऑप्शन अपनाते हैं, रूसी कंपनी को कॉन्टैक्ट करते हैं, उनसे मेंटेनेंस करवाते हैं, तो फिर इन पर लगेंगे अमेरिकी प्रतिबंध। ना सिर्फ पाकिस्तान पर एज ए कंट्री बल्कि पाकिस्तानी वायुसेना पर भी लगेंगे, क्योंकि पाकिस्तानी वायुसेना पेमेंट करेगी। इसके बाद ही आने वाले समय में किसी भी देश से कोई भी लड़ाकू विमान या फिर कोई भी ड्रोन वगैरह नहीं खरीद पाएंगे। जी हाँ, ये सबसे बड़ा दिक्कत होने वाली है पाकिस्तान के लिए। और Joe Biden के आने के बाद ये दिक्कतें और बढ़ गई हैं, क्योंकि Joe Biden चीन से भी ज़्यादा रूस को अपना दुश्मन मानते हैं। इसलिए अगर कोई भी कंट्री रूस से हथियार खरीदेगी तो Joe Biden निश्चित प्रतिबंध लगाएंगे। हालांकि इसमें कुछ एक्सेप्शन जैसे कि भारत, क्योंकि भारत की आज की तारीख में उन्हें बहुत ज़रूरत है। आने वाले समय में, में भारत को एक बहुत ही बड़ा अलाई मानते हैं एशिया में, तो भारत तो इसमें खैर अलग है, लेकिन पाकिस्तान को वे, वो वेवर नहीं दे सकते, क्योंकि अगर पाकिस्तान जैसी छोटी कंट्री को भी वेवर देने लग गए तो फिर बाकी देशों को क्या होगा, फिर तो कोई नहीं बात मानेगा अमेरिकी सैंक्शंस की। तो इसीलिए पाकिस्तान अगर मेंटेनेंस करवाता है तो मरेगा, नहीं करवाता है तो मरेगा। हालांकि पाकिस्तान को एक तीसरी उम्मीद भी थी कि चीन खुद का एक जेट इंजन बनाकर इन जे एफ़ सेवनटीन में लगा दे, लेकिन अभी तक सारी उम्मीदें नाकाम हुई हैं। चीन के जितने भी टेस्ट हुए हैं वो अनसक्सेसफुल यानी कि नाकाम रहे हैं। अभी तक चीन सफल नहीं हुआ, और अगर चीन सफल भी हो जाता है तो कम से कम चार पाँच साल लगने वाले हैं। पहले वो अपने जे एफ़ सेवनटीन में लगवाएंगे, फिर कहीं जाकर तीन चार साल बाद वो पाकिस्तानी जे एफ़ सेवनटीन में इंटीग्रेट होंगे, अगर कामयाब होता है तो। तब का सिनेरियो मैं बता रहा हूँ आपको। वहीं भारत के पर्सपेक्टिव में बहुत ही अच्छी बात हुई है। क्यों? अगर भारत यहाँ पर प्लानिंग करता है पीओके को वापस लेने की पाकिस्तान से, तो हमारे पास बहुत सारा टाइम है, हम आराम से प्लान कर सकते हैं और फिर अच्छा खासा समय देखकर एक बड़ा हमला करके पीओके को वापस ले सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तानी वायुसेना रिटेलिएट ही नहीं कर पाएगी। अगर रिटेलिएट करेगी तो बची कुची पाकिस्तानी वायुसेना को भारतीय लड़ाकू विमान बड़ी आसानी से ख़त्म कर देंगे। हालांकि पाकिस्तान के लिए बहुत बुरी सिचुएशन, एक तरफ कुआं एक तरफ खाई वाली है। आपका क्या मानना है इस पर कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा। वीडियो को शेयर भी कीजिएगा सभी के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you for watching video.